आज मैं आपको एसने करने वाला हूँ ड्रैगन फ्लाइ मूवी यह 2002 की मूवी है यह ट्रिलर द्रामा और सस्पेंस मूवी है इस मूवी में जो मेन क्यरेक्टर है जो उसकी वाइफ एमिली मर जाती है उसके बात वो उससे कम्यूनेट कर रही है ऐसा उसे लग रहा होता है जो कि दोन हस्बन वाइफ होते है और यह दोनो डॉक्टर होते है तो जब मूवी स्टार्ट होती हूँ हमें देखता है कि एमिली जो होती है वह घर वापस आने की कोशिश कर रही है जो से कॉल पर बोल रहा है कि तुम क्या बार्टर पर आ सकती हो अब जो वहाँ काम कर कर रही होती है वहाँ पर जंग छिट चुकी होती है एमेली जॉक्टर होती है और आदिवासी लोगों की हेल्प कर रही होती है तो वहाँ वह गई हुई होती है और वहाँ जंग छिट गई होती है इसी वज़े से उसे अब फिर से घर वापस आना होता है उसे पता नहीं होता उस बक्स का accident हो जाता है फिर हमें directly America funerally दिखाया गया है जो उसमें grieve कर रहा होता है जहाँ Emily मर चुकी होती है वहाँ कुछ दिनों के बाद जो पहुच जाता है Emily की body अभी तक उन्हें मिले नहीं होती तो इसलिए वो वहाँ होता है वहाँ का जो officer होता है उसे कहता है कि body हमें मिलने नहीं वाली यहाँ का flow बहुत ही जादा है और पानी में वो गिट चुकी थी बस भी 10 feet पानी में ही है इसलिए impossible है जो जित पर अड़ा होता है जब तब मुझे body नहीं मिल जाती है तब तब मैं जाने ही नहीं वाला ऐसा हो से कहरा होता है पर वो officer उसे आशूर करता है कि impossible है जो इसके बाद मान जाता है जब इमिली का funeral हो जाता है तो जो directly hospital में चला जाता है अगर वो काम नहीं करेगा फिर भी उसे sorrow evanses होगा तो इसलिए वो काम करना चाता है जो वह आता है तब एक case suicide की आई हुए होती है उसे मना कर देता है कि मैं आज इन लोगों को treat करना चाता हूँ जो actual में जीना चाते है फिर उसमें एक case होती है जिसमें एक लड़की की delivery होने वाली होती है उसके critical condition होती है तो वो directly decisions लेता है मा मत जाती है और वो बेटा बच जाता है वहाँ की जो nurses होती है उसे बोलती है कि तुम्हें consultation करना चाहिए था पर उसे लगता है कि हमारे पास वक्त नहीं है और हमें directly यह सब कर लेना चाहिए यानि कि delivery कर लेनी चाहिए तुम्हें आज जो भी क्या है वो ज़रा गलत था जो decision तुम्हें pregnancy के वक्त लिये थे वो भी ज़रा questionable थे तुम्हें grieve करने के लिए time चाहिए तीन-चार महिने के लिए उसे लिव पर जाने के लिए बोल्ट रहता है जो फिर उस लड़की पास जाता है जिसने suicide की थी वो उसे कहती है क्यों तुम्हें मुझे मरने ने दिया मैं एक अच्छे place पर जाने वाली थी फिर जो उसे कहता है कि तुम्हें पता है कि ये place exist करता है ये अच्छा place है या नहीं ये तुम्हें पता भी नहीं है मैं तुम्हें अशूर करता हो कि वहाँ कुछ भी नहीं है जो भी है इसी life में तुम मरना है तुम मर सकती हो वो heart broken होती है इसलिए उसने suicide का try किया होता है फिर उसे कहता है कि जब तक तक तुम्हारा heart किसी को मालूम ना पड़े यानि कि तुम्हें कोई अच्छा नहीं मिल जाता तब तक तुम्हें जिन्दा रहना है फिर हमें जो दिखता है कि बार में वो आयो होता है उसके सब friends होते हैं उनके साथ वो आता है इसका इसमें मन नहीं लग रहा होता उसके जो friends होते हैं वो discuss कर रहे होते हैं कि Emily कितनी अच्छी थी जो और Emily की जोड़ी के बारे में जब वो बोलते हैं तो वो कहते हैं कि Emily heart थी और तुम brain थे यह सुनकर जो को ज़रा बुरा लग जाता है और वहाँ से चला जाता है जो जब घर पर आता है तब उसकी neighbor उसी मिलती है उसका नाम होता है Mrs. Belmond Belmond फिर उसे कहती है कि मैं आज Emily के funeral पर नहीं आ सकी मुझे flu था और किसी को यह लगना जाए इसलिए में नहीं आई फिर वो उसे एक parcel देती है कि Emily ने parcel मंगवाया हता है Belmond उसे यह भी कहती है कि तुम्हारा जो bird है उसने दीन बर नहीं खाया है यह एक parrot होता है तो फिर जो उसे कहता है यह जो parrot है यह हमसे जादा जीने वाला है इसे कोई प्रॉल्लम नहीं आएगा घर में आकर जो जब इस parcel को खोलता है तो उसमें dragonflies होते है यह एक decoration के dragonflies होते है Emily pregnant होती है और अब उन्हें बच्चा होने वाला है इसलिए उसने dragonflies मंगवा होते है जो को फिर उन दोनों की trip आती है और late के side में लेटे हुए होते है और तो लिसकस कर रहे होते है और लिसकस कर रहे होते है कि after life में हम क्या बनेंगे जो कहता है कि मैं eagle बनूँगा फिर Emily कहती है कि अगर तुम eagle बने तो तुम्हें मेरे बिना ही रहना पड़ेगा क्योंकि मैं vegetarian हूँ तुम्हें eagle नहीं बन सकती है उसे dragonfly बनना होता है उसे dragonfly अच्छा लगता है वो उसका spirit animal होता है उसे अपनी wife की बहुत ही याद आती है उसके wife का जो तोता होता है वो भी उससे बात नहीं करता वो सिर्फ Emily से बात करता था जब वो रात में सोय होता है तो जो paper weight होता है वो गिर जाता है और इस paper weight में भी dragonfly बना होता है पूरे घर में उसे dragonfly आज दिखे थे वो next दिन hospital जाता है तो अपने friends से lunch break पर यह सब बाते करता है वो कहता है कि पूरे घर में मुझे dragonfly देख रहे थे मेरा तोता भी मुझे से बात नहीं करता यह सब वो जब बोल रहाता है तो डॉक्टर फिर उसे कहता है कि तुमारी उस घर में बहुत सारी memories है तो मैं उस घर को बेच देना चाहिए जो उसे कहता है कि मुझे कुछ चीज़े करनी है इसके बाद मैं इस घर को बेच दूँगा वो डॉक्टरों से कहता है कि उस तोते को भी बेज़ दो पर फिर जो उसे कहता है कि एमेली को मैंने वादर किया था कि उस पैरट का मैं हमेशा खयाल रखूंगा फिर वहाँ हॉस्पेटल लगा जो पॉस होता है वो आता है वो जो उसे कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था कि तुम्हें ब्रेक लेना चाहिए फिर जो उसे कहता है कि मैंने एमेली को प्रॉमिस किया था उसके जो भी सब बच्चे है उनका मैं खैल रहूंगा इसका मतलब है कि Emily जो होती है वो Cancer की डॉक्टर होती है और Cancer जिन बच्चों को हुआ होता है उन बच्चों का वो खैल रखती है तो जो भी अब उन बच्चों का खैल रखने वाला होता है फिर हॉस्पिटल का जो पॉस्ट होता है वो भी इस चीज़ के लिए मान जाता है फिर जो Emily जो स्वार्ड में काम करती थी वहाँ पहुच जाता है जब उसके पेशन की वो लिस देखता है तो बहुत सारे उसमें से पेशन मर चुकी होते है बहुत ही कम जिन्दा होते है वो उसे वार्ड में बेंच पर सो जाता है वो जाग जाता है जब उसे एक पुकार सुने देती है उसका नाम कोई ले रहा है ऐसा उसे लग रहा होता है जब वो देखता है तो एक बच्चा अनकॉंशिस होता है और उसे सब operation traitor में ले जा रहे होते है वो बच्चा ही उसे पुकार रहा है इसा उसे लगता है वो बच्चे के पास पीछे-पीछे जाता है तो बच्चा unconscious होता है और उसका heart stop हो जाता है डॉक्टरों से बचाने के कोशिश करते है पर वो उसे बचा नहीं पाते जो वही होता है वो बच्चा मर चुका था पर थोड़ी देर बाद वो जिन्दा हो जाता है सब लोग उसे बचा लेते हैं नस के साथ बाहर जो होता है तो नस उसे कहती है कि हमेशा ये बच्चा फिर से वापस आ जाता है जब वो मर चुका होता है उस time में वो क्या-क्या उसने महसुस किया था उसके stories भी वो बताता है वो एक tunnel के बारे में हमें बताता है नेक्स दिन जोको फिर लगता है कि उस बच्चे से उसे बात करने चाहिए तो इसलिए nurse को पुछता है कि क्या तुम मुझे round पर डाल सकती हो nurse बोलती है कि हमारा boss है इसके खिलाफ है पर उसके boss को वो भी hit करती है जो भी उसको hit करता है तो इसमें वो ज़रा connect होते है और फिर वो nurse उसे उस round पर डाल देती है फिर जो जब उस बच्चे से मिलना जाता है तो तो बच्चा cross बना रहा होता है nurse जो से कहती ही कि जब से यह उठा है यही cross हो बना रहा है जो अपने खुड से introduce उसे कराता है और कहता है कि कल मैं ISO में था तो बच्चा उसका नाम होता है जेफरी तो जेफरी उसे कहता है कि मुझे पता है कि तुम वहाँ थे, जो उसे कहता है कि तुम तो अंशकॉंशेस थे, तुम्हें कैसे पता था, जेफरी कहता है कि मैंने तुम्हें वहाँ देखा था, नर्स जो कहती है कि जेफरी के पास बहुत सारे नियर डेथ experiences से, वो बहुत सारी stories सुनाता है, इस वर तुम believe मत करो जोफरी वर कोई believe भी नहीं करता वो नर्सों से कह कर जाती है कि इस तरह के जो discussion है यानि कि after life की जो discussion है वो हम encourage नहीं करते sister Madeline थी, जो ये करती थी तो हमने उसे fire कर दिया है जब नाज चली जाती है तो जो फिर से जेफरी से बात करने लग जाता है तो जेफरी से वो पुछता है तो जेफरी बोलता है कि मैंने तुम्हें देखा था पर मैं सीरिंग पर था यानि कि वो अपनी body से निकल जुका था उसकी soul चली गई थी और उसने उसे देखा था जो उसफर विलियू नहीं करता तो वो ये भी पताता है कि तुम्हारे tie अलग थी उसके बाद वो से कहता है कि तुम्हारे सरव पर एक ball spot है जो जब अपना नाम उसे पताता है तो वो बच्चा उसे कहता है कि क्या तुम इमिली के जो हो जो हैरान हो जाता है और पुछता है कि तुम्हें किसे पता तो वो कहता है कि मैं इमिली से मिला था जब वो कल चला गया था और जब मैं rainbow में था तब मैं उसे मिला था मैं बहे जाने वाला था मैं इस दुनिया से चले जाने वाला था पर एमिरी ने मुझे रोक लिया उसने मुझे तुम्हारे बारे में बताया है उसने मुझे तुम्हें मैसेज देने के लिए भी कहा था पर अब ये मैसेज हूँ भूल चुका होता है जो उससे याद कराने के लिए बोलता है पर वो याद नहीं कर पाता ये सब चल रहा होता है तो जेफरी के फादर वहा आते है जेफरी के फादर फिर उसे पूछते है कि क्या तुम्हेरे सर पर जो बॉल स्पॉट है इसके बारे में इसने तुम्हें बुला है तो जो हैरान होता है जो को लगता है कि इससे कैसे पता तो फिर उसके फादर उसे कहते है यहाँ एक मीरर है वो मीरर उसे दिखाते है जिससे किसी का भी bald spot उनने दीख सकता है जेफरी के father भी जेफरी का believe नहीं करते उनने लगता है कि ये कुछ भी trick वेगरा कर रहा है उसे सिर्फ TV पर आना है इसलिए ये सब कर रहा है इसा उसे father को लगता है फिर जो वहाँ से चला जाता है जो जब वहाँ से बाहर निकलता है तब और एक बच्चे के ICO में देखता है तो वहाँ भी वो sign ही बना हुआ होता है जो जेफरी ने बना होता है जो रात में अपने friend के साथ डिनर करता है तो जो भी किसा उस बच्चे के साथ उसका हुआ होता है वो डिसकस करता है उसकी एक friend उसे एक lady से introduce कराती है वो से कहती है कि ये एक grief counselor है जो के लिए वो से recommend कर रहे होती है जो को फिर call आता है और वो वहाँ से चला जाता है वो जो counselor होती है वो वहाँ आकर उसे बात करती है वो counselor फिर उसे कहती है कि जो भी तुम महसुस कर रहे हो तुम्हें लग रहा है कि Emily तुमसे बात करना जाती है यह सब एक form of तुम्हेरे grieving है तुम anger महसुस कर रहे हो इसलिए तुम्हें यह सब लग रहा है जो भी चिर जाता है जो बोलता है कि मुझे किसी की जरूरत नहीं है क्या मैं फिल कर रहा हूँ ये बताने के लिए मैं जो भी सब चीजे महसुस कर रहा हूँ मुझे पता है कि मैं क्या महसुस कर रहा हूँ उसे anger महशुस हो रहा होता है उसे grief महशुस हो रही होती है फिर वह वहाँ से चला जाता है फिर next दिन में हमें दिखता है कि रात में जो hospital पोईच चुका है वह अब next बच्चा जो होता है जिसके room में उसे वह sign दिखा था वहाँ आ चुका है वहाँ आपने आपको इंट्रडेश करा थे हूँ बच्चा बोलता है कि मैं तुम्हें जानता हूँ वो उसे साइन के बारे में पुछता है जो कहता है कि मैं तुम्हारे वर्क जो था वो अड्मार कर रहा था याने कि जो साइनों उसने बनाय होता है उसे वो admire कर रहा था ऐसा उसे बोलता है तो वो जो ऐसे जो बुछता है कि तु मुझे कैसे जानते हो वो बच्चा कहता है जब मैं कॉवा में था तो मुझे एक lady मिली थी उसने मुझे तुम्हारे बारे में बताया था तुम्हारे इमेज मेरे माइड में उसने डिस्टील की थी उसने मुझे बताया था कि तुम मुझे से मिलने आओगे वो तुम्हें कही ले जाना चाहती है वो उसे पुछता है कि मुझे कहा जाना है तो बच्चा बोलता है कि जो cross बनाया होता है वहां उसे जाना होता है rainbow में उसे जाना होता है फिर जो उसे कहता है ये उस lady को तुम कैसे जानते हो वो कहता है कि कावल में जब था वो वहाँ मुझे मिली थी और जब मैं यहाँ इस hospital में पोहुत चुका हूँ तब उसकी इमेज मुसे दिखी थी वो यही हॉस्पिटल में डॉक्टर थी ऐसा उसे बताता है फिर उसे कहता है कि तुम्हें रेंबो में जाना है ये बच्चा कुछ स्पेसिफिक नहीं होता पर उसे ज़्यादा हेल भी नहीं कर सकता फिर जो नर्स के पाज आता है नर्स से वो पुछता है कि क्या ये बच्चा मेरी वाइफ का पेशन था तो नर्स बोलती है कि तुम्हारी माइफ जब मर चुकी थी उसके बाद ही आया था जो जब घर आता है तब उसने अपने नेबर को बुलोया होता है उसकी नेबर को ये सब बोल रहा होता है एक ऐसे वो बच्चे उससे कम्यूनिकेट कर रहे है वो सब जो उससे जो महसूस हो रहा है उसे बारे में बोल रहा होता है वो नेबर उससे कहती है कि ये जो तुम्हें लग रहा है यह सब तुमें गलत लग रहा है यह सब तुम imagine ही कर रहे हो यह जो neighbor होती है उसकी बेटी भी मर चुकी होती है इसी वज़े से वो दोनों connect कर रहे होते है वो से कहती है जब मेरी बेटी मरी थी तो मुझे भी यह सब लग रहा था तुमें ज़रा time off लेना चाहिए तुमें कही नए place पर जाकर holiday करना चाहिए जो के friends king के trip पर जाने वाले है और जो को भी जाना होता है पर उसने बॉस पॉन के होता है पर अब वो फिर से जाने वाला होता है जो को Emily का और एक parcel आयो होता है वह Emily के photos होती है जहां वो लोगों को help कर रहे होती है आदिवासे लोगों को help कर रहे होती है वहां की ये photos होती है वहां बज्चों के साथ waterfall के पास बहुत सारी images उसके होती है ये सब जो images वो देख रहा होता है उसके बाद उसे dragonfly दीखती है वो उस ignore कर देता है और फिर वो सोने चला जाता है वो जब सोने चला जाता है तब तुफान आ जाता है सब खीड़केया वाइकरा ओपन हो जाती है उसका जो पैरेट होता है वो हमेशा जब एमिली घर पर आती थी तब एमिली घर पर आई है ऐसा अनौन्स करता था तो पैरेट बोलने लग जाता है तो जो यह देखने के लिए नीचे आता है तो पैरेट यहाँ वहाँ उड़ने लग जाता है घर को वो तहस नहस करने लग जाता है और वो वही बढ़ जाता है जब जो खिटके अवगरा बन कर रहा होता है तो वो उसे Emily की एक जलक दीती है वो ढर जाता है वहाँ से वो फिर घर से निकल जाता है वो अपने neighbor को भी call कर देता है और जो भी कुछ होता है वो उसे पता देता है वो neighbor उस parrot क्या care करने के लिए वहाँ चली जाती है फिर जो hospital में आता है hospital में होता है तो वो जेफिरी के बेड़ तक आता है पर जेफिरी अपना scan वहिएरा करने के लिए नीचे गया होता है तो उसका बॉस से मिल जाता है उसका बॉस फिर उसे कहता है कि जब तुम उस बच्चे से मिलने कल आय थे तो उसके बास उसकी condition बहुत खराब हुचकी थी तुमने उसे डिस्टब कर दिया था तो उसे फिर से वो ब्रेक लेने के लिए बोल रहा होता है या हॉस्पिटल से जो सिस्टर मैडलीन का पता निकाल रहा होता है Sister Magaline जो थी वो भी after life पे research कर रही थी और इसी वज़े से उसे hospital से fire कर दिया था जब जो घर पर आता है तो उसकी neighbor उसे कहती है कि एक serious बात मुझे तुमसे बात करनी है वो उसे गमला दिखाती है और उस पर वही sign बनाया होता है जो वो बच्चे बना रहे थे उसे कहती है कि वे तुम ही बना रहे हो अगर तुमने ये बनाया होगा तुम्हें help चाहिए वो फिर उसे ये भी कहती है कि ये ही sign इस गमले पर भी है और windows पर भी है ये देखकर जो हैरान होता है फिर वो sister Madeline से मिलने चला जाता है जब sister Madeline जहां काम करती वहाँ जाता है तब सब लोग उसे इनकार करते है sister Madeline से मिलने हमेशे जनरलीज जाते है तब सब लोग उसे परिशान होते है तो इसलिए उसे मिलने से सब उसे मना कर रहे होते है जो फिर भी अंदर गुश जाता है और मैडलीन से कहता है कि मैं रिपोर्टर नहीं हूँ वो डॉक्टर है, उसा उसे बताता है मैडलीन फिर से उसे बात नहीं करना चाहती क्योंकि यह जॉबपर होती है और इस जॉबपर उससे निकाला जा सकता है और अगर इस job पर एसे उसने कुछ बात की तो उसे निकाना चाहसकता है वहाँ का जो boss होता है वो पुलिस को call कर देता है जब जो वहाँ से बाहर निकलता है तो पुलिस उसे जब पुछताज कर रही हुती है तो Madeline ये सब देख रही हुती है Madeline फिर एक बच्चे से एक message विजवाती है इसमें Madeline से मिलने के लिए time दिया होता है फिर हमें judge में ये दोनों बात करते हो दिखते है Madeline से कह रहे होती है जो तुमें लग रहा है ये सब real है ये सिर्फ तुम्हारे mind में नहीं है फिर उसे explain करने के लिए बूलती है कि किसी भी तुम anesthesiologist से पूछो तब वो तुमें बताएगा कि जब mind unconscious होता है तो उसमें hundred layers होते है पर जब वो anesthesia देते है तब 10 लेर तक तुम पहुच सकते हो तो ये बहुत सारी चीज़े पता ही नहीं है वो उसे convince कर रहे होती है जो भी ये सब हो रहा है ये real हो सकता है जो उसे कहता है कि क्या ये मैं imagine नहीं कर रहा हो सकता तो कहती है कि imagination और reality में बहुती कम फरग होता है तुमने भी जब doctor तुमें बनना था तो तुमें imagine किया होगा कि तुमें doctor बनना है और तुम बन गए तो reality और imagination इतने अलग अलग नहीं है उस symbol के बारे में जो उसे पुछता है पर उसे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता होता जो एक book उसने लाई होती है उसमें वो चेक कर रहा होता है कि वो symbol कहा हुसे मिलेगा या नहीं पर उसे फिर भी वो symbol कहीं नहीं मिल रहा होता नेकसी में अब दिखता है कि जो अपने hospital में होता है और वहाँ एक emergency के case आती है जो का friend जो डॉक्टर होता है वो वहाँ नहीं होता और फिर वो जो को call करता है वो कहता है कि ये जो आदमी है वो आप मर चुका है तो इसके organs मुझे चाहिए ये एक organ donor होता है तो किनी transplant के लिए ये doctor उसे hold on करने के लिए बोल रहा होता है जो फिर उस आदमी के पास जाकर खड़ा होता है सब जब वहाँ से चले जाते है तो जो को लगता है ये फिर से वापर आ चुका है उसका इसी चीज़ होता है उसमें spike उसे दिखते है फिर वो आदमी जो जो पुकारने लगता है पर ये आवाज email की होती है ये देखकर वो बहुत ही disturb हो चुका होता है जब सब लोग वहाँ थे तो वो उनसे कहता है कि अभी उसे मन लेकर जाओ ये अभी भी जिन्दा है जब उसका friend भी वहाँ हो जाता है और एकीजी दिखता है तो अब इसमें कुछ भी spikes वगरा नहीं होते जो उस आदमी को लेकर जाने के लिए रेजिस्ट करता है पर सब लोग उसे फिर पकड़ लेते हैं और उसे रोक लेते हैं इस पर अब पुलिस के charges लग जाते हैं वो जेल में होता है तो उसकी neighbor आती है और उसे वहाँ से चुड़वा लेती है उसकी neighbor उसे कहती है कि अब तुम्हें इस सब से दूर निकल जाना चाहिए तुम्हेरा house वेगरा सब तुम सेल कर दो तुम्हें closure नहीं मिला है इसलिए तुम्हें यह सब कर रहे हो तुम्हें अगर Emily की body मिल जाती तुम्हें यह सब नहीं करते उसका closure उसे ढूड़ना चाहिए इसा उसे कहती है जो भी अब यह सब करने के लिए मान जाता है वो अपने friend के पास जाता है और अब वो drip पर जाने वाला होता है house को भी वो sale करने वाला होता है वो फिर house में होता है और सब packing कर रहा होता है जो फिर से घर में आता है तब वो जब सब चीजे उसने pack की थी उसमें से सब चीजे तहसने सो चुकी है वा उसे उसका map मिलता है जहाँ उसे जाना होता है इस map को open कर लेता है और इस map में फिर उसे वो sign दीख जाता है जो वो बच्ची बना रहे थे पिर अपने इंस्ट्रक्टर को call लगता है उसे बुशता है कि sign क्या है तो इंस्ट्रक्टर उसे कहता है कि waterfall का sign है फिर Emily ने उसे जो photos send की होती है वो वो देखता है इस photos में भी waterfall होता है और उसे rainbow भी वहाँ देखता है अब उसे बदा चल जाता है कि वो सही direction में जा रहा है उसे उसे follow करना चाहिए फिर वो उस जगा बोच जाता है जहाँ Emily थी वहाँ एक flight hire कर लेता है जहाँ से वो Emily चाहा थी वहाँ बोच सके जब वो flight में होता है तो ये pilot उसे उस accident के बारे में कहता है वो उसे कहता है कि बहुत सारे bodies short तक आ चुकी थी एक गाव है जहाँ तक ये बोच चुकी थी इस गाव की connectivity पुरे अफ वर्ल्ट से नहीं है फिलर्ट ने सब बरबात कर दिया था और जो bodies उन्होंने अब गाड़ी हुई होती है वो जो को देखनी होती है वहाँ के local से बात करने के लिए पाइलट को उसने लाए होता है वो पाइलट फिर इन लोग को बताता है कि इसको उसकी wife की body देखनी है तो वो लोग मान जाते है फिर ये अदिवासी लोग उसे कहते है कि हम तुमें जहाँ उसे गाड़ा है वो जगा तो देख सकते है पर हम तुमें गाउ तक नहीं लेज़ जा सकते है ये restricted होता है फिर ये सब लोग वहाँ जाते है जो जब वहाँ होता है तो उसे waterfall दिखता है वो से पता चल जाता है कि कहाँ गाव है जो उस आधिवासी लोग को Emily की photograph दिखाता है वो फिर दोनों लोग जगड़ा करने लग जाते है एक बोल रहा होता है कि गाव तक इसे ले जाना चाहिए पर दूसरा उसे restrict कर रहाता है जो को waterfall दिखे रहा है तो वो directly वहाँ से भागने लग जाता है वो driver भी उसकी पीछे भागता है वो भागते भागते एक कड़ा पर आ जाता है वहाँ नीचे पानी होता है तो पानी में भी भी वो डूप जाता है उस पानी में उसे जिस बस में Emily थी वो बस उसे दिखती है तो उस बस में वो चला जाता है उस बस में थोड़ा थोड़ा पानी भर रहा होता है फिर भी उस बस में ही वो रहता है इस बस में जब पूरा पानी भर जाता है और वो भी अब unconscious हो जाता है तब उसे Emily उसके सपने में दिखती है फिर इस वीजन में उसे दिखता है कि Emily जब उस बस में थी तो वो जिन्दा थी वो unconscious होकर उस गाउट तक पहुँच गई थी जब जो को ये पता चल जाता है तो जो पाइलेट होता है वो उस बस से उसे निकाल लेता है उसकी जान बचा लेता है वो पाइलेट उसे बोलता है कि अब हम फिर से वापस चला जाना चाहिए हम जब रात तक पहुच गए तो हम यहाँ से बचकर निकल जा सकते हैं जो अब भी जाने के लिए रेडी नहीं होता और गाव की तरफ भागने लग जाता है वो पाइलट भी उसका पीछा करता है क्योंकि ये पाइलट अगर अकला गया तो उसका लाइसेंज जो है वो छीन लाया जा सकता है तो इसलिए अब उसके पास जोईस नहीं होती और जो काव पीछा करता है जो जाते जाते इस गाव तक बहुत जाता है जब जो वहाँ बहुशता है तब सब आदिवासी लोग इसको घेर लेते हैं फिर वो अपनी वाइफ की तब स्विर उन सब को दिखाता है वो सब लोग इसकी वाइफ को जानते हैं वहाँ फिर एक ओल लेड़ी आती है वो से कहती है कि हम तुमारी वाइफ को जानते थे यह हमें क्यूर करने के लिए हमें हेल्प करने के लिए यह आई थी जब एकसिडंट हुआ था तब यह फिर से इस गाव में आ चुकी थी फिर वो उसे एक हट में लेकर जाते है जब जो उस हट में जाता है तो हमें दिखता है कि एक करीब होती है और वहाँ एक बच्ची होती है यह जो की ही बच्ची होती है उस बच्ची पर बोड़ी मार्क के लिए बोलती रहती थी जब वो जिंदा थी जो मैसेज मुझे देना चाहती थी कि हमेशा मुझे फेद रखनी है मुझे बिलीव करना है तो मुझे डेथ में भी वो सिखा कर चली गई फिर हमें दिखता है कि उसकी बच्ची ज़रा बड़ी हो चुकी है और उसे वो खेल रह है वो बहुत ही खुश होता है यही यह मुवी कतम हो जाती है